देखिए क्वेश्चन है, डिफरेंशिएबिलिटी पे बेस्ड क्वेश्चन है। नॉर्मली कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी और लिमिट में अक्सर कंफ्यूजन होता है, पर मैं आपको बहुत ही सिंपल अप्रोच से इस क्वेश्चन को समझाता हूं। देखिए क्या बोला है, f x equal to a x square plus one x less than equal to one, x square plus a x plus b x greater than one is differentiable at x equal to one then. अब अगर ये लिखा हुआ है कि differentiable है तो इसका मतलब है कि differentiable भी है, कंटिन्यूअस भी और लिमिट भी एग्जिस्ट करेगी। तो आप इन दो कंडीशन के हेल्प से बड़े इजीली निकाल सकते हैं। डिफरेंशिएबिलिटी का मतलब होता है left derivative equal to right derivative. अब इसको शॉर्ट में करना है क्योंकि ऑलरेडी पता है differentiable है, तो आप इसका डिफरेंशिएशन करिए फंक्शन मानते हुए। तो आप जैसे ही करेंगे तो आपको मिलेगा टू ए एक्स और एक्स के प्लेस पे वन रख दीजिए तो आपको मिल गया टू ए। एंड सिमिलरली इसको भी डिफ्रेंशिएट करिए, वैसे ये वन प्लस एच के लिए डिफाइंड है, ये वन माइनस एच और वन के लिए डिफाइंड है, बट कोई प्रॉब्लम नहीं है। एफ डैश एक्स निकाला तो टू एक्स प्लस ए और एक्स के प्लेस पर वन रख दीजिए तो टू प्लस ए। अब दोनों क्योंकि इक्वल होंगे तो two a plus two a equal to two plus a, therefore a equal to two. अब देखिए ए इक्वल टू टू इन दो ऑप्शन में है। सबसे पहले तो हमेशा याद रखिए कि जितना भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, जो ऑप्शन रिजेक्ट होते हैं वो जरूर करिए। अब ए की वैल्यू टू, अब इसके अलावा ये भी पता है कि ये कंटिन्यूअस है, तो आप सीधे सीधे वन पुट कर दीजिए। तो जब आप वन पुट करेंगे तो a plus one equal to मिलेगा वन, यहाँ पे वन पुट किया ए प्लस बी। अब देखिए ए से ए कैंसिल, वन से वन भी कैंसिल, तो बी का वैल्यू आ गया जीरो, यानी बी का वैल्यू जीरो है, ए का वैल्यू टू है, जो कि ऑप्शन सी में है। आपने कितने सिंपल तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, यानी कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक को भी सिंपलेस्ट वे में सॉल्व किया जा सकता है, डिपेंड कि आप कितने स्ट्रॉन्ग कंसेप्ट के साथ पढ़ाई कर रहे हैं।